Hello everyone, welcome to IFAS। तो आज के सेशन में हम लोग बात करने वाले हैं कि IIT JAM के पिछले 10 साल के पेपर का एनालिसिस करेंगे और देखेंगे कि अगर आप लोग जैम एग्जाम के लिए प्रिपेयर कर रहे हो तो कौन से ऐसे सब्जेक्ट हैं या कौन से ऐसे टॉपिक हैं जहां से एग्जाम में सबसे ज्यादा मार्क्स के क्वेश्चन पूछे जाते हैं और उन topics को आपको बिल्कुल ही करना है, मतलब बिल्कुल भी छोड़ना नहीं है आप लोगों को। तो अगर आप लोग BSc first year, second year या थर्ड ईयर के स्टूडेंट हो, IIT JAM के लिए प्रिपेयर करना चाहते हो तो ये वीडियो आप लोगों को बिल्कुल देखना चाहिए पेपर एनालिसिस वाला, ताकि आपको पता चल जाए कि भाई एग्जाम में किस सब्जेक्ट से या किस टॉपिक से कितने मार्क्स के कितने क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ताकि एग्जाम के लिए प्रिपेयर करना आप लोगों के लिए आसान हो जाए। आपको पता हो कि भाई इस टॉपिक पे मुझे इतना टाइम देना है, इस टॉपिक पे इतना देना है, इसके लिए थोड़ा कम देना है, इस टॉपिक के लिए थोड़ा ज्यादा देना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो कि पहले स्टार्ट करते हैं 23 से, मतलब इस साल जो एग्जाम हुआ था उसकी अगर मैं बात कर लूँ तो यहाँ पर गाइज आप लोग देख सकते हो रियल एनालिसिस से। एक्चुअली यहाँ पर एक बात आपको मैं कंफर्म कर देता हूँ, यहाँ पर रियल एनालिसिस और फंक्शन ऑफ सेवरल वेरिएबल को भी आप चाहो तो रियल में इंक्लूड कर सकते हो। तो देख सकते हो रियल एनालिसिस में 20 क्वेश्चन 33 मार्क्स के लिए और फंक्शन ऑफ सेवरल वेरिएबल में 6 क्वेश्चन 10 मार्क्स के लिए पूछे गए थे। अगर मैं ओवरऑल बात करूं रियल की तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि 43 मार्क्स का क्वेश्चन सिर्फ आपका रियल से पूछा जा रहा है और आपका एग्जाम कितने मार्क्स का होता है, 100 मार्क्स का। मतलब IIT JAM के लिए रियल एनालिसिस बहुत ही इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है। आज तक कोई ऐसा स्टूडेंट नहीं है जिसने रियल नहीं पढ़ा और IIT JAM का एग्जाम क्रैक कर लिया, इम्पॉसिबल है, ऐसा हो ही नहीं सकता। तो इस टॉपिक को, रियल एनालिसिस को आपको बहुत ही अच्छे से करना है, ठीक है। और अगर मैं ग्रुप थियरी की बात करूं तो यहाँ पर इस साल देख सकते हैं कि 8 क्वेश्चन 13 मार्क्स के लिए पूछे गए थे। लीनियर अलजेब्रा से 21 मार्क्स के क्वेश्चन पूछे गए हैं 12। तो अगर आप कह सकते हो रियल के बाद अगर आप देखा जाए नंबर ऑफ क्वेश्चन में भी और मार्क्स में भी सबसे बड़ा टॉपिक आपका क्या है, लीनियर अलजेब्रा है, जहां से कितने मार्क्स के 21 मार्क्स के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो यहां पर अगर आप इन दोनों को कंबाइन कर दोगे ना, सिर्फ दो सब्जेक्ट से, ऑन एन एवरेज मैं कह सकता हूं यहां पर 65 मार्क्स के क्वेश्चन पूछा जा रहा है रियल से और लीनियर से, सिर्फ दो सब्जेक्ट से, 100 में से दो सब्जेक्ट से 65 मार्क्स के क्वेश्चन लगभग पूछे जाते हैं। और ओडी से बात करें तो यहाँ पर भी 7 क्वेश्चन 12 मार्क्स के, इंटीग्रल कैलकुलस से 7 क्वेश्चन 11 मार्क्स के लिए पूछे जाते हैं। और वेक्टर कैलकुलस अब जैम के सिलेबस में नहीं है, पिछले 2 साल से वेक्टर कैलकुलस को हटा दिया गया, तो मतलब अब आपको एक सब्जेक्ट कम पढ़ना होगा यहाँ पर, तो वेक्टर कैलकुलस कतई नहीं पूछा जाएगा आप लोगों को। और फंक्शन ऑफ सेवरल वेरिएबल की मैंने बात कर लिया। तो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से अगर आप देखें तो रियल काफी इंपॉर्टेंट है, उसके बाद नंबर आता है लीनियर का, फिर ग्रुप का, ऑर्डिनरी डिफरेंशियल इक्वेशन का और इंटीग्रल कैलकुलस का। तो अब आप लोगों के मन में आ रहा हो चलो ये तो इस साल का है, क्या ऐसा हमेशा चलता है? बिल्कुल। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो 2022 का है, 2021 का। 2021 में रियल के लिए देखिए यहाँ से आप बता सकते हैं 38 मार्क्स प्लस 6 मार्क्स, तो यहाँ पर भी कितना 44 मार्क्स हो गया। और यहाँ पर एक बात मैं आपको बता दूं, जैसे कि ना आपका तो पेपर हंड्रेड मार्क्स का ही है, इंटीग्रल वेक्टर कैलकुलस हटा दिया गया तो उसके थोड़े मार्क्स ना आपके कह सकते हो कि पहले आप देख सकते हो लीनियर अलजेब्रा पहले कितने मार्क्स का आता था, सिक्सटीन मार्क्स का यहाँ पर है, और उससे पहले देखिए तेईस मार्क का भी पूछा गया है। तो पहले लीनियर अलजेब्रा पंद्रह सोलह सत्रह मार्क्स का पूछा गया था, तो जो वेक्टर कैलकुलस हटाया गया है तो छह से सात मार्क्स यहाँ पर लीनियर में शिफ्ट कर दिया गया है। तो लीनियर अब आप लोगों का लगभग बाईस तेईस इक्कीस ऐसे मार्क्स का पूछा जाता है, जो कि एक अच्छा है, अच्छा नंबर है। तो लीनियर आप लोगों को करना चाहिए। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि डिफरेंशियल इक्वेशन से 2021 में 10 मार्क के क्वेश्चन पूछे गए थे, इंटीग्रल से चार मार्क्स का और वेक्टर से आप छह मार्क्स का देख सकते हैं। सिमिलरली आप 2020 में देख सकते हैं कि रियल से 31, ग्रुप से 10 मार्क का, लीनियर से 16 मार्क्स का, ओडी से 13 मार्क का, इंटीग्रल से 9 मार्क्स का, वेक्टर से 13 मार्क का और फंक्शन ऑफ सेवरल वेरिएबल से 8 मार्क का क्वेश्चन पूछा गया था। ठीक है, ये तो हो गया 2020 तक के एनालिसिस की बात हमने कर लिया। अब सिमिलरली आप यहाँ पर 19 का देख सकते हैं, 18 का, 17 का, 16 का एंड 15 का। तो यहाँ से एक आपको आइडिया मिल जाए कि भाई कौन सा टॉपिक या कौन सा सब्जेक्ट ऐसा है जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफी इंपॉर्टेंट है। तो अब अगर मैं बात करूं हाल फिलहाल में, अब आपके पास ज्यादा नहीं है। देखो आपके पास रियल एनालिसिस पूछा जाता है एग्जाम में, अब ग्रुप थियरी पूछा जाता है, linear algebra, ODE, integral calculus, vector हटा दिया गया, फंक्शन ऑफ सेवरल वेरिएबल को हम लोग यहाँ पर इंक्लूड कर सकते हैं। तो यहाँ पर मेरा ये मानना है, अगर आप जैम एग्जाम क्रैक करना चाहते हो, एक अच्छे आईआईटी में एडमिशन लेना चाहते हो, तो आपको सारे topics करके जाना चाहिए। और हाँ, कह सकता हूँ कि रियल पे, लीनियर पे थोड़ा ज़्यादा ध्यान देना चाहिए, क्योंकि वहाँ पर ज़्यादा मार्क्स के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। पर इसका कतई मतलब नहीं कि आप ग्रुप थियरी, ओडी और इंटीग्रल कैलकुलस ना करो, ऐसा कतई मत करना, बिल्कुल आप लोग करके जाओ। ग्रुप थियरी भी आपको पढ़ना है, इंटीग्रल कैलकुलस भी पढ़ना है, ओडी भी पढ़ना है। छोटे छोटे टॉपिक हैं, बहुत छोटे नहीं है, ठीक ठाक हैं, मतलब रियल के कंपैरिजन में छोटे हैं, बट यहाँ पर मार्क्स लाना आसान होता है as compare to real. Real भले से मैं कह रहा हूँ कि लगभग 45 मार्क्स का पूछा जा रहा है, आप वहां पर 45 ला नहीं पाओगे, बहुत डिफिकल्ट टास्क है। अगर आप वहां पर रियल में अगर 45 का अगर आप 25 भी ले आओ ना, तो भी आपके लिए एक बड़ी बात है। बट बाकी जो सब्जेक्ट्स है ना, वहां पर मार्क्स लाना आसान होता है as compare to real analysis. तो यही मैं कहूंगा कि आप लोगों को कोई भी सब्जेक्ट नहीं छोड़ना है, सारे सब्जेक्ट अच्छे से पढ़ के जाइए, ताकि सिर्फ आपको एमएससी नहीं करना, धमाकेदार एमएससी करना, मतलब आईआईटी में टॉप के आईआईटी से आप एमएससी करो, ताकि पास पड़ोसी या आपके दोस्त हैं या कहीं पर आप जॉब के लिए जा रहे हो तो उनको लगे कि भाई हाँ ये इस आईआईटी का बंदा आया हुआ है। तो इस हिसाब से आप लोगों को प्रिपेयर करना चाहिए। तो आज की वीडियो में हम लोग यहीं रुकते हैं। आई होप आपको समझ आ गया होगा। फिर भी अगर कोई दिक्कत होगा तो आप लोग बिल्कुल कमेंट करके पूछ सकते हैं। So thank you so much.